cilling fan में हम 4 तार के में कंडेंसर कैसे जोड़ें ये समझ लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो हमारे दो काले निकले हुए हैं, दो लाल निकले हुए। दो काले और लाल में से कोई आपके cilling fan में कोई दूसरा भी कलर हो सकता है, लेकिन यहाँ पे काले और लाल हैं तो एक काला ले लेंगे और एक हम रेड ले लेंगे। दोनों को आपस में इस तरीके से जोड़ देंगे। ये हमारा बन गया कॉमन। अब हम ये दो तार बचे, दो तार को हम कंडेंसर से जोड़ देंगे। तो कंडेंसर को मैंने यहाँ लगा लिया इस तरीके से, और ये देखेंगे दोनों तारों को एक काले में, ये एक काला और एक रेड में देंगे। ये दो तार हमने ले लिए जो आपके पंखे चलाने के लिए लगते हैं। एक तार हम ये कॉमन में जोड़ा ये, और एक इसमें रेड वाले में। तो क्या है, ये फैन हमारा उल्टा चल रहा दोस्तों। तो इसमें क्या करेंगे अब, अब ये फैन हमारा उल्टा चल रहा, उल्टा में क्या करेंगे, ये तार रेड वाला यहाँ से हटाएंगे और यहाँ ले लेंगे। ये देखिए इस तरीके से तार बदल देते हैं और इस रेड को यहाँ ले लेंगे। अब इन दोनों तारों में फिर से लाइन देंगे इस तरीके। ये हमारा फैन सीधा चलने लगा, इधर को घूमने लगा, सीधा चलने लगा। इस तरीके से हम cilling fan में कंडेंसर के connection कर सकते हैं। अब इस तार को हम क्या करेंगे, इस तार में हमको लाइन नहीं देना, कुछ भी नहीं करना है। इस तार को टेप कर देंगे या फिर यहाँ पे बीच में एक पिन खाली होती है जो आस पार नहीं होती, इसमें जोड़ देते हैं। तो इसमें दोस्तों ये इसकी पिनें खराब हैं, इस वजह से हम बाहर जोड़ के दिखाई दे रहे हैं आपको। इस तार का कोई काम नहीं है। अब इसको यहाँ हम हटा देते हैं। अब इन दोनों तारों में हम लाइन दे देंगे और ये फैन हमारा चलने लगेगा इस तरीके से। देखिए connection कर सकते हैं। धन्यवाद।